Welcome to Tez Education. इस वीडियो में हम ऐसे प्रश्न आपको उपलब्ध करा रहे हैं जो कि व्यापम के द्वारा परीक्षाओं में पूछे गए हैं। हालांकि इन प्रश्नों का लेवल आपको थोड़ा कठिन जरूर लग सकता है, लेकिन व्यापम के द्वारा जो पूछा गया है वो आपके सामने प्रस्तुत है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है इस वीडियो में, जो प्रश्न है वे आपको इंडिया जीके के प्रश्न भी मिलेंगे, मध्य प्रदेश जीके के भी प्रश्न मिलेंगे, पूरे के पूरे मिक्सचर हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश की विधानसभा के पहले वक्ता कौन थे। आप पैटर्न को समझिएगा कि एक ही पेपर में व्यापम के द्वारा किस किस तरह के प्रश्न पूछ लिए गए हैं और कुछ प्रश्न रिपीट भी होते रहते हैं। तो मध्य प्रदेश के विधानसभा के पहले वक्ता थे पंडित कुंजीलाल दुबे। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि भारत में सीएसआईआर वैज्ञानिक प्रयोगशाला की श्रृंखला किसने स्थापित की थी। तो आप हमेशा याद रखिएगा कि भारत में सीएसआईआर वैज्ञानिक प्रयोगशाला की श्रृंखला एम एस भटनागर ने जो है शुरू की थी। अगला प्रश्न है कि गोलकुंडा राजवंश की स्थापना किसने की थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, आप इतिहास के अंतर्गत काफ़ी महत्वपूर्ण श्रेणी में रखिएगा। एक तरीके से कहूँ तो फाइव स्टार की श्रेणी में आप इस प्रश्न को रखिएगा। तो गोलकुंडा राजवंश की स्थापना की थी कुली कुतुब शाह ने। ओके, विकल्प सी इसका सही जवाब। भले ही आप लूसेंट का अध्ययन किए हुए हैं, लेकिन ये प्रश्न आपको नहीं मिलेंगे देखने को। प्रश्न है कि लोकसभा को स्थगित करने की शक्ति किसके पास होती है। तो आप हमेशा याद रखें कि लोकसभा को स्थगित करने की शक्ति अध्यक्ष के पास रहती है। अध्यक्ष ही, जो लोकसभा अध्यक्ष रहते हैं, वही लोकसभा को स्थगित कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में खनिजों में सबसे समृद्ध पठार कौन सा है। तो खनिजों के मामले में सबसे समृद्ध पठार है छोटा नागपुर का पठार। विकल्प ए इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री द्वारा हाल ही में घोषित सौभाग्य योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या है। तो हमेशा याद रखें, सौभाग्य योजना का प्रमुख जो उद्देश्य है वह है कि पूरे देश में घरों का विद्युतीकरण करना। ओके, हर घर विद्युत युक्त हो। ओके, हर गांव में, हर शहर में जो है विद्युत की पहुंच हो सके, यही सौभाग्य योजना का प्रमुख उद्देश्य था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला टेलीविज़न धारावाहिक है। तो टेलीविज़न धारावाहिक जो सबसे पहला है भारत का वह है हम लोग। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय का प्रधान आसन कहाँ है। तो मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय की प्रधान आसन है जबलपुर में और इसकी दो खंडपीठ हैं। पहली खंडपीठ है इंदौर में और दूसरी है ग्वालियर में।
प्रश्न है कि क्षेत्रफल के मामले में भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो आप हमेशा याद रखिएगा कि क्षेत्रफल के मामले में भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। राजस्थान क्षेत्रफल के मामले में सबसे बड़ा है, तो वहीं पर मध्य प्रदेश इसके बाद दूसरे स्थान पर आता है। और, और अगर इस तरीके से देखा जाए कि जनसंख्या में कौन है, तो यूपी जनसंख्या में सबसे बड़ा राज्य है भारत का। अगला प्रश्न है कि टीकमगढ़ जिले में स्थित कुंडदेव महादेव मंदिर कहाँ पर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। तो कुंडदेव महादेव मंदिर टीकमगढ़ जिले के कुंडलेश्वर में स्थित है। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब। मैंने पहले ही कहा था प्रश्न काफ़ी आपको कठिन लग सकते हैं, लेकिन व्यापम के द्वारा यही पूछे गए हैं, आगे भी रिपीट होंगे प्रश्न। अगला प्रश्न है कि नीमच जिला किस अन्य राज्य की सीमा को स्पर्श करता है? तो हमें इसे याद रखें, नीमच जिला स्पर्श करता है राजस्थान की सीमा को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन इंदौर में एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है? तो इंदौर में एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है लाल बाग महल। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि मांडू में रेवा कुंड स्मारक बाज बहादुर और किसके बीच रोमांस के साथ जुड़ा हुआ है? हमें इसे याद रखिएगा रानी रूपमती के साथ। ओके, बाज बहादुर और रानी रूपमती की जो है प्रेम कथाओं से जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न है, बालघाट, बालाघाट जिले में नलसेसा बांध का निर्माण कौन सी नदी पर किया गया? कभी भी प्रश्न पूछ ले कि नलसेसा बांध कहाँ पर है भाई, तो बालाघाट जिले में है। और बालाघाट जिले में यह बांध कौन सी नदी पर है? तो हमें इसे याद रखिएगा कि यह बांध बालाघाट जिले में है और यह कौन सी चंदन नदी पर है। ओके, विकल्प डी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से किस में गन कैरेज फैक्ट्री स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई दफा प्रश्न पूछा गया है। तो इसका सही जवाब है जबलपुर में गन कैरेज फैक्ट्री स्थित है। प्रश्न है कि हिंडोला महल और जहाज महल ये दोनों कहाँ पर स्थित हैं? तो हम इसे याद रखिएगा कि हिंडोला महल और जहाज महल ये दोनों के दोनों स्थित हैं भाई मांडू में। कहाँ पर? मांडू में स्थित हैं। अगला प्रश्न है कि भारत की मुख्य भूमि में कितने तटीय जिले हैं? तो भाई भारत की मुख्य भूमि में कुल छियासठ तटीय जिले हैं। अगला प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के हिसाब से मध्य प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत वन क्षेत्र है? तो मध्य प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्र का कुल तीस दशमलव सात दो प्रतिशत वन क्षेत्र है। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है।
अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश जीके के अंतर्गत देखिए पूछा गया कि किसने सांची की पहाड़ी की चोटी पर मूल पुरातत्व संग्रहालय सांची की स्थापना की? तो मूल पुरातत्व संग्रहालय सांची की स्थापना सांची की पहाड़ी की चोटी पर की है किन्होंने भाई? सर, सर जॉन मार्शल ने। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि शाह नाभिकीय भौतिकी संस्थान कहाँ पर है? आप हमेशा याद रखिएगा कि शाह नाभिकीय भौतिकी संस्थान स्थित है कोलकाता में। अगला प्रश्न है कि सामान्य चुनावों में इस्तेमाल होने वाली अमिट स्याही का निर्माण कहाँ पर होता है? ये प्रश्न आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रखिएगा क्योंकि अभी इलेक्शन हुआ है। ओके, तो सामान्य चुनावों में इस्तेमाल होने वाली अमिट स्याही का निर्माण होता है कहाँ पर भाई? मैसूर में। विकल्प सी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि किस वर्ष में भारतीय साम्यवादी पार्टी अस्तित्व में आई थी? तो भारतीय साम्यवादी पार्टी अपने अस्तित्व में आई 1925 में। विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि विश्व रेड क्रॉस दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? आप हमें इसे याद रखें कि विश्व रेड क्रॉस दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है 8 मई को, और एक दिवस आपकी परीक्षा में 100% पूछा ही जाता है। अगला प्रश्न है कि संविधान मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो भाई संविधान मसौदा समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। के विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि कौन सी निजी कानून प्रथा को भारत के सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा असंवैधानिक और अमान्य रूप में खारिज कर दिया गया? तो भाई इसका सही जवाब है विकल्प बी कि तीन तलाक, तीन तलाक प्रथा को भारत के सुप्रीम कोर्ट के द्वारा असंवैधानिक और अमान्य रूप में खारिज कर दिया गया। प्रश्न के निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पंचायती राज संस्थानों को स्थापित करने वाला पहला राज्य बना? तो पंचायती राज संस्थानों को स्थापित करने वाला पहला राज्य बना है राजस्थान। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि भारत का पहला पंजीकृत व्यापार संघ कौन सा था? तो भारत का पहला पंजीकृत व्यापार संघ था मद्रास लेबर यूनियन। विकल्प सी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि सिख खालसा किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो आप हमें इसे याद रखिएगा कि सिख खालसा गुरु गोविंद सिंह के द्वारा स्थापित किया गया था। ओके, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि सिख खालसा गुरु गोविंद सिंह के द्वारा स्थापित किया गया।
अगला प्रश्न है कि रजनीश कुमार कौन है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है। तो भाई रजनीश कुमार एक कौन है? भाई Rajnish Kumar State Bank of India के अध्यक्ष रह चुके हैं। ओके, अगला प्रश्न है कि किस भारतीय महिला वैज्ञानिक को हाल ही में उनके सौवें जन्मदिन पर गूगल ने सम्मानित किया था? तो ऐसी भारतीय महिला वैज्ञानिक जिन्हें गूगल ने सम्मानित किया था उनके जन्म दिवस पर, उनका नाम है असीमा चटर्जी। ओके, और ये एक रसायन शास्त्री हैं जिनकी शिक्षा कोलकाता यूनिवर्सिटी में हुई थी, इसीलिए महत्वपूर्ण माना जाता है। अगला प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में प्रसिद्ध सांची का स्तूप स्थित है? तो भाई सांची का स्तूप स्थित है मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न है कि सेसा आर्किड अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो आप हमेशा याद रखें कि सेसा आर्किड अभ्यारण्य स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि चचाई जलप्रपात कौन सी नदी पर है? चचाई जलप्रपात स्थित है बीहड़ नदी पर। के विकल्प डी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर प्रसिद्ध ब्राटेश्वर मंदिर स्थित है? तो ब्राटेश्वर मंदिर स्थित है शहडोल में। कहाँ पर? ब्राटेश्वर मंदिर शहडोल में स्थित है। अगला प्रश्न है कि चिड़खो झील कहाँ पर स्थित है? तो आप हमेशा याद रखिएगा कि जो चिड़खो झील है वह नरसिंहगढ़ में स्थित है। ये प्रश्न आपको हर किताब में नहीं मिलने वाला है, लेकिन व्यापम के द्वारा पूछा गया है। चिड़खो झील कहाँ है? नरसिंहगढ़ में। अगला प्रश्न है पुनासा बांध कौन से जिले में है? तब आप हमेशा याद रखें कि पुनासा बांध खंडवा जिले में है और पुनासा बांध कौन सी नर्मदा नदी पर बनता है और इस पुनासा बांध को इंदिरा सागर बांध भी कहते हैं। प्रश्न है कि देवी जोगेश्वरी का मेला कहाँ पर लगता है? तो भाई आप हमेशा याद रखें कि जोगेश्वरी देवी का मेला लगता है चंदेरी में। अगला प्रश्न है कि खजुराहो मंदिर किस जिले में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो भाई खजुराहो के मंदिर छतरपुर में स्थित हैं और इन मंदिरों का निर्माण अधिकांश मंदिर किसने बनवाए थे? चंदेल शासकों ने अधिकांशतः ये मंदिर बनवाए थे। अधिक ज़्यादातर मंदिर किसने बनवाए? चंदेल शासकों ने। तो आप बने रहें Tez Education के साथ इसी तरह के महत्वपूर्ण जीके के प्रश्न देखने के लिए जो व्यापम के द्वारा परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं।